लखनऊ के डॉक्टर राम मनोहर लोहिया राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय के डॉक्टर आम्बेडकर सभागार में भारतीय जनता पार्टी प्रदेश कार्यसमिति की बैठक 2027 में विजय के संकल्प के साथ संपन्न हुई। प्रदेश कार्यसमिति में आगामी 10 सीटों पर होने वाले विधानसभा उपचुनाव के साथ साथ 2027 के विधानसभा चुनाव की चिंता साफ साफ भाजपा नेताओं के भाषणों में झलक रही थी। यह चिंता होना लाजमी भी है, क्योंकि 2014 के बाद यह पहला चुनाव है जब भाजपा को उत्तर प्रदेश में मात खानी पड़ी है। यही कारण रहा कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से लेकर उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य, ब्रिजेश पाठक और प्रदेश अध्यक्ष भूपेंद्र सिंह चौधरी ने अपने भाषण में कार्यकर्ताओं से अभी से तैयारी में जुटने का आह्वान किया। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि सांसद से लेकर पार्षद तक सभी को अभी से 2027 के लिए जुटना होगा। उन्होंने कहा कि लोकसभा और राज्यसभा सांसद के साथ ही विधायकगण, एमएलसी, जिला पंचायत अध्यक्ष, महापौर, ब्लॉक प्रमुख, चेयरमैन और पार्षद सभी लोग आज से ही 2027 के विधानसभा चुनाव की तैयारियों में जुट जाएं। 2027 में फिर से प्रदेश में भाजपा का परचम फहरेगा।
कोई कारण नहीं दस की दस उपचुनाव फिर से भारतीय जनता पार्टी अपने पक्ष में करने में सफल हो, लेकिन इसके लिए आज से जुड़ना पड़ेगा, लगना पड़ेगा। एक एक कार्यकर्ता को अपना अभियान मान करके फिर इस अभियान के साथ जुटना पड़ेगा और उसी के लिए आपका आह्वान करने के लिए आज फिर हम लोग आए हैं। बहनों और भाइयों, हम 2010 के 10 उपचुनावों के लिए तो हमें अभी से तैयारी करनी ही है, लेकिन हमें इस बात का याद रखना, उत्तर प्रदेश को जो नई पहचान बनी है, उत्तर प्रदेश जो पहले छठी अर्थव्यवस्था थी, आज देश की नंबर दो की अर्थव्यवस्था बन चुकी है और तेजी के साथ उभरती हुई अर्थव्यवस्था के रूप में अपने आप को स्थापित कर रही है। उत्तर प्रदेश का जो परसेप्शन बदला है, आज आप देश और दुनिया के अंदर कहीं जाते होंगे, लोग उत्तर प्रदेश के नाम पर आपको सम्मान देते होंगे। इस सम्मान को बरकरार रखने के लिए जीत के सिलसिले को फिर से आगे बढ़ाने की आवश्यकता है और उसको बढ़ाने के लिए, आह्वान करने के लिए आज आपके सामने माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष भी आए हैं। जीत का यह सिलसिला जो 14, 17, 19, 22 पंचायत चुनाव, नगर निकाय चुनाव, उपचुनाव में बना रहा, यही मोमेंटम 2027 में भी बनेगा। यह हमारा संकल्प आज से होना चाहिए, आज से होना चाहिए। याद रखना, भारतीय जनता पार्टी है तो जिले में हमारा महापौर भी है, जिला पंचायत अध्यक्ष भी है और ब्लॉक प्रमुख भी है, चेयरमैन भी है, पार्षद भी है। और अगर यहां पर कहीं भी कहीं कोई खरोच आता है तो वहाँ उसके असर वहाँ पर भी पड़ने वाला है। और इसीलिए अभी से इसकी तैयारी में जुटना होगा, एक एक व्यक्ति को जुट-, जुटना पड़ेगा। ब्लॉक प्रमुख हो या चेयरमैन, महापौर हो या जिला पंचायत अध्यक्ष, विधायक हो या विधान परिषद सदस्य, लोकसभा के हमारे माननीय सांसद हो या फिर राज्यसभा के माननीय सांसद, इन सबको संगठन के साथ बेहतरीन तालमेल बना करके, संगठन जिसको तय करे उसके साथ खड़ा होकर के प्राणपण से जुट करके कमल चुनाव चिन्ह को विजयी बनाने के संकल्प के साथ अगर हम आगे बढ़ेंगे तो आपका भी सम्मान होगा, सर्वत्र सम्मान भी मिलेगा। और जो लोग उछल कूद करने का कुत्सित प्रयास कर रहे हैं, मुझे लगता है इनको दोबारा उछल कूद करने का अवसर ही नहीं मिल पाएगा। यह हम आप सबको आश्वस्त करने के लिए आज यहां पर आए हैं।
उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य ने भाजपा कार्यकर्ताओं में जोश भरते हुए कहा कि मैं कार्यकर्ता पहले हूं, उप मुख्यमंत्री बाद में। कार्यकर्ताओं के लिए हमारा दरवाजा हमेशा खुला है। केशव प्रसाद ने कार्यकर्ताओं से कहा कि निराश के गर्त से बाहर निकलो। हम 2024 की हार का बदला 2027 के विधानसभा चुनाव में लेंगे। उन्होंने कहा कि अब तक जो लक्ष्य लेते थे वह हम पार करते थे। वर्ष 2024 में परिणाम हमारी अपेक्षा के अनुरूप नहीं रहे। इसके लिए हमें चिंतन मंथन करना होगा। लोकसभा चुनाव से पहले विपक्ष की बो लेने की हैसियत नहीं थी। आज लगता है जैसे उन्होंने देश जीत लिया हो। उन्होंने कहा कि कार्यसमिति की बैठक में यह तय करके जाना है कि 2027 में सपा, बसपा और कांग्रेस एकजुट हो जाएं तो भी हमें अपने सामर्थ्य के बल पर 300 पार के लक्ष्य को पार पाना है। उप मुख्यमंत्री ब्रिजेश पाठक ने कहा, फरेबी विपक्ष के कारनामों के बारे में हमें घर घर जाकर जानकारी देनी होगी। उन्होंने कहा कि 2027 में भाजपा की तीसरी बार सरकार बनाने के लिए जीतोड़ मेहनत करनी पड़ेगी। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष भूपेंद्र सिंह चौधरी ने कहा कि उत्तर प्रदेश में होने वाले विधानसभा उपचुनाव में हम प्रदेश की सभी 10 सीटों पर विजय प्राप्त करेंगे। संगठन महामंत्री धर्मपाल ने कहा कि कार्यकर्ता ही विचारधारा का मूल आधार है, इसलिए सतत और निरंतर संपर्क, संवाद होता रहे। उनकी बात सुने और समस्याओं का निदान कराएं। सप्ताह में एक बार जिलाध्यक्ष अनौपचारिक रूप से मंडल अध्यक्षों से जरूर मिले। इसी तरह मंडल अध्यक्ष भी शक्ति केंद्रों के पदाधिकारियों से संपर्क करें। भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ व वन मंत्री अरुण सक्सेना ने एक पेड़ मां के नाम अभियान के तहत विश्वविद्यालय परिसर में पौधारोपण किया तथा बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर की प्रतिमा पर पुष्पांजलि अर्पित करते हुए नमन किया। भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा ने प्रदेश कार्यसमिति की बैठक में कमल ज्योति के संगठनात्मक विशेषांक का विमोचन भी किया।
प्रदेश कार्यसमिति में भाजपा के राष्ट्रीय महामंत्री अरुण सिंह व विनोद तावड़े, राष्ट्रीय उपाध्यक्ष लक्ष्मीकांत वाजपेयी, रेखा वर्मा, राष्ट्रीय मंत्री सुरेंद्र नागर, किसान मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष राजकुमार चाहर, पूर्व केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी, केंद्रीय मंत्री बीएल वर्मा, एसपी सिंह बघेल, जितिन प्रसाद, पंकज चौधरी, कमलेश पासवान, पूर्व प्रदेश अध्यक्ष रामपति राम त्रिपाठी, सूर्य प्रताप शाही, डॉक्टर महेंद्र नाथ पांडेय, स्वतंत्र देव सिंह, पूर्व उपमुख्यमंत्री दिनेश शर्मा एवं राष्ट्रीय प्रवक्ता प्रेम शुक्ल व गौरव भाटिया उपस्थित रहे।